हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं डॉक्टर Anand Vyas फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं सभी ठीक है, मस्त हैं और अंतिम प्रहार की तैयारी कर रहे हैं। तो दो मेजर अपडेट दे देता हूं। फाइनेंशियल प्लानिंग का सब्जेक्ट पहले है और ए I am L के भी सीरीज़ बाकी है। दोनों चिंता मत करिए, एक या दो दिन आज शाम को या कल सवेरे तक सारा अंतिम प्रहार और डिटेल वीडियोस की भी पूरी कोशिश रहेगी। बेसिकली पहले हम अंतिम प्रहार देंगे IT के सब्जेक्ट्स का और एआई फाइनेंशियल प्लानिंग के सब्जेक्ट का, तो चिंता मत करिए। जस्ट ह्यूमन वैल्यूज़ का सब्जेक्ट कंप्लीट होते ही कोशिश ये रहने वाली है कि आज ही फाइनेंशियल प्लानिंग का भी अंतिम प्रहार आप तक पूरा अवेलेबल करा दिया जाए। तो चलिए अभी ह्यूमन वैल्यूज़ की क्लास शुरू कर लेते हैं। टोटल 14 क्वेश्चंस हैं, है ना, टोटल 14 क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन पे मैं आ गया हूँ, तो चलिए एक एक करके सारे क्वेश्चंस अपन देख लेते हैं। आज बहुत सारा काम है अपने पास। इसके अलावा अनाउंसमेंट भी वही है कि ई बुक्स यदि अभी तक किसी ने नहीं ली है, अगर MBA का कोर्स अभी तक किसी ने परचेस नहीं किया है, वैसे तो काफ़ी अच्छी सेलिंग हो गई है इसकी, है ना, तो 799 यानी 800 रुपीज़ में अप्रोक्सीमेटली हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे दूंगा। 7 बुक्स का पूरा ई बुक्स आपको मिल जाएगा जो एग्जाम में काफ़ी आपकी हेल्प करने वाला है। ठीक है, सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है अंतिम प्रहार का, जल्दी से देख लेते हैं। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेल्फ एक्सप्लोरेशन। जी हाँ, याद रखिएगा, self exploration, continuous happiness and prosperity. तो जल्दी से इसको समझ लेते हैं। सेल्फ एक्सप्लोरेशन होता है मेरा मुझसे मिलन, खुद का खुद से मिलन को क्या बोलते हैं, सेल्फ एक्सप्लोरेशन। यानी मैं क्या हूं, मैं क्या कर रहा हूं और मुझे ये काम कैसे करना चाहिए था। आज जैसे कि मैं एक कॉलेज प्रोफेसर हूं, ठीक है, हम असिस्टेंट प्रोफेसर बोल देते हैं, अभी तो एसोसिएट तक हो गए हैं, लेकिन असिस्टेंट प्रोफेसर बोल देते हैं सामान्य भाषा में, ठीक है। तो मैं क्या था, मुझे क्या बनना चाहिए था और मैं क्या बन सकता हूँ आगे जाके लाइफ में, मेरे को क्या अचीवमेंट करना है, क्या कॉलेज प्रोफेसर का एंड ऑफ the day करना है मुझे मेरी ज़िंदगी में। आज जब मैं रिटायर्ड होता हूँ सिक्सटी सिक्सटी फाइव में जब हम रिटायरमेंट होते हैं, तब मैं अपने आप को किस लेवल पे देखता हूँ, तब मैं अपने आप को किस जगह देखता हूँ, तब मैं मेरी लाइफ के साथ क्या मैंने जस्टिफिकेशन करा है या नहीं करा है, और आज जो मैं हो गया हूँ वो किन कारण से हुआ है। तो खुद का खुद से मिलन, खुद का खुद से मिलन ही सेल्फ एक्सप्लोरेशन कहलाता है। हमेशा खुद से पाँच दस मिनट जरूर बात करें करेंगे डेली बेसिस पे, जिससे आपको पता चले कि जो भी आज आपने डेली एक्टिविटी करी है या जो लास्ट डे एक्टिविटी करी है, ये आपकी लाइफ में इंप्रूवमेंट ला रही है या एनकरेजमेंट ला रही है या डीमोटिवेट कर रही है, स्ट्रेस ला रही है। जो स्ट्रेस ला रही है अगर आप आइडेंटिफाई करोगे तो उसका सॉल्यूशन भी जल्दी मिल जाएगा। तो सबसे पहले प्रोसेस क्या होती है सेल्फ एक्सप्लोरेशन की, सबसे पहले आपको बनना होता है कीन ऑब्जर्वर, यानी कि आपको खुद ऑब्जर्वर बनना होता है ईमानदारी के साथ कि आप जो काम कर रहे हो वो सही काम कर रहे हो, आप अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग काम कर रहे हो, आप अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग काम कर रहे हो, आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग काम कर रहे हो। अगर नहीं कर रहे हो तो क्यों नहीं कर रहे हो, ठीक है। अब सेकंड आपको देखना होता है प्रॉब्लम्स की जगह सॉल्यूशंस पे। हर इंसान की लाइफ के अंदर प्रॉब्लम्स होती ही है, हाँ, क्योंकि धरती पे आए तो प्रॉब्लम लेकर आएंगे, संघर्ष ही जीवन है, ऐसा सब सिखा देते हैं, ठीक है। तो सॉल्यूशन के ऊपर हमको फोकस करना होता है, प्रॉब्लम्स के ऊपर फोकस नहीं करना होता, और हमारे इमोशन को हमको चेस करना।
इमोशन को चेस करने का मतलब जो हम चीज़ लाइकिंग करते हैं, लाइक कि आपको क्रिकेटर बनना था, आपको डांसर बनना था, आपको सिंगर बनना था, आपको एक साइंटिस्ट बनना था, आपको एक एंटरप्रेन्योर बनना था, आपको एक बिजनेस टाइकून बनना था, जो भी चीज़ आपको पसंद है, लेकिन उसमें क्या आता है, डीमेरिट आती है, उसमें क्या आता है, डिफीट आती है, उसमें क्या होता है कि आदमी डाउनफॉल में जाता है, जाएगा ही, क्योंकि अगर सीधा सीधा अगर अचीव करने में आ जाएगा तो कभी भी कोई सक्सेसफुल स्टोरीज राइट अप नहीं होगी। तो यहाँ पर जब आपको चेसिंग your strong emotion का मतलब ही ये है कि जब भी आपको कोई फेलियर आए तो आपको अगेन बाउंस बैक करना है स्ट्रांगली। तो यही होता है इमोशन का। तो ये स्टेप्स है। सबसे पहले आपको फोकस, सबसे पहले आपको ऑब्जर्व करना है कि क्या आपकी स्वान है। स्वान यानी स्ट्रेंथ, वीकनेस, अचीवमेंट और नेक्स्ट। ये है, मैंने इसको डिटेल वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया, अभी केवल नटशेल में बता रहा हूँ कि आपकी स्वान है। उसके बाद आपकी आ, सॉल्यूशंस कौन कौन से। सपोज कि जैसे कि मैं कह सकता हूँ कि जब मैं एट नाइन क्लास में था तभी मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे टीचर बनना चाहिए। प्रोफेसर तो बहुत लेटर ऑन जब मैं ट्वेल्थ या तक आ गया था ग्रेजुएशन लेवल पे, तब मुझे लगा था नहीं, कॉलेज लाइन थोड़ा और ज़्यादा अपडेटेड है। मदर जो दिवंगत हो गए उनका नाम फिर से ही आता है, वो टीचर थे, ठीक है। तो मुझे उनको देख के लगता था यार टीचर की लाइफ बड़ी अच्छी होती है, पढ़ाने का और काम पसंद ही था बचपन से। मैं मतलब सिक्स क्लास से मैं ट्यूशन पढ़ा रहा हूँ, है ना। सिक्स पे मैं फिफ्थ बैच के पढ़ाता था, फिफ्थ को सेवन्थ को पढ़ाता था, फ्री ऑफ कॉस्ट था स्टार्टिंग में। बाद में थोड़ा मोनेटाइजेशन होने लगा कि अच्छा इस काम के पैसे भी मिलते हैं। तो सबसे पहला आपको ऑब्जर्व करना है कि आपको क्या करना है आपके लाइफ के अंदर। जब तक आप ये ऑब्जर्व नहीं करोगे तब तक सारी चीज़ें जीरो पे ही रहेंगी। उसके बाद आपको सॉल्यूशन की कौन सी चीज़ें आप कर सकते हो, कौन सी चीज़ें नहीं कर सकते हो, at the time of your budget, at the time of your age, है ना ये। और उसके बाद उसके ऊपर लग जाना है, उस पर मेहनत करनी है, यही होता है। Next, identify core values and belief. Belief यानी भरोसा और कोर वैल्यूज यानी कि यह चीज़ ये अचीव करने के लिए बेस्ट है। करोड़पति तो बनना है लेकिन साइबर क्राइम करके नहीं बनना है, है ना, किसी का ओटीपी पासवर्ड हैक करके नहीं बनना है, चोरी करके नहीं बनना है। तो एक अपन को आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए कि किस चीज़ें से हम ज़्यादा प्रॉफिट कमाएंगे, लेकिन उसके साथ इथिकल मैनर में भी हमको काम करना है। और रेस्पॉन्सिबिलिटी, ऐसा है कि मेरे को भगवान के प्रति जाना है लेकिन मैं मेरे माता पिता को छोड़ के चला जाता हूँ, मैं मेरे परिवारजन को पूरा छोड़ के चला जाता हूँ कि ठीक है अब आप जानो, आपका काम जाने, मैं तो भगवान की सेवा में करना, तो नहीं, आपको वही भगवान है, आपके माता पिता ही भगवान है, आप उन्हीं को भगवान मान के सेवा करिए। तो यानी कि आपको जब भी कुछ चीज़ अचीव करनी है, जब भी कुछ चीज़ आपके इमोशंस के साथ जुड़ना है, उसके साथ सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी रखना है कि कौन सी चीज़ें हम हमारे डेकोरम के साथ, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कर सकते हैं। मान लीजिए कि किसी ने कहा कि हमको तो सर मेरे को ये पढ़ाई लिखाई अच्छी नहीं लगती, बहुत से बच्चे कह देते हैं पढ़ाई लिखाई अच्छी नहीं लगती, मेरे को तो क्रिएटिव आर्टिस्ट बनना है, स्टैंड अप कॉमेडियन बनना है, तो बनिए, लेकिन एक स्टेबल इनकम के साथ। आप ये नहीं कह सकते कि आपकी फैमिली को हम लेफ्ट कर देते हैं, हम स्टार्टिंग से हम सारी चीज़ें, क्योंकि जिन्होंने आपको अपब्रिंगिंग करी है, आपके पेरेंट्स ने अपब्रिंगिंग करी है, आपके जो रिलेटिव्स हैं यानी कि ब्रदर सिस्टर, उनके प्रति आपकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। तो ये होता है अपना सेल्फ एक्सप्लोरेशन। सबसे पहले हमको क्या करना है, ऑब्जर्व करना है, उसके बाद सॉल्यूशन पे फोकस करना है, उसके बाद हमारे इमोशंस को स्ट्रॉन्गली चेस करना है। इसके साथ में हमको क्या करना है, कोर वैल्यूज़ यानी कि अनएथिकल प्रैक्टिस नहीं करनी है, और इसके लास्ट में हमको हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के ऊपर भी फोकस रखना है। ठीक है, मतलब कि अब जैसे कि हमको एक बड़ी कंपनी बनानी है तो उसके लिए ये नहीं कि एक हज़ार पेड़ काटने की ज़रूरत हो जाएगी क्योंकि हमको वो लैंड मिल गया है। तो आपको ये भी याद रखना है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी एनवायरनमेंट के प्रति भी है। तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी केवल नैरो माइंड में मत लीजिए कि फैमिली के प्रति है, आपकी एनवायरनमेंट के प्रति है, सोसाइटी के प्रति है, नेशन के प्रति है, बहुत जगह आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ये आपका self exploration most important question में से एक रहता है, बार बार एग्जाम में हिट होता है, अच्छे से याद कर लीजिएगा। डिटेल के लिए ऑलरेडी इसकी पीपीटी शेयर करी जा चुकी है, है ना। और अगर कहीं कोई दिक्कत आ रही है तो आप पीडीएफ बाय कर सकते हो, नहीं तो अगर आपने नोट्स बना रखे हैं तो वेल एंड गुड है। जय हिंद, मस्त रहिए, खुश रहिए। जल्दी नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर आता हूँ।